आपका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे पुष्य नशत्र के टोटके और उपाए जिससे आप धन की प्राप्ति कर सकते हैं यह पुष्य नशत्र है 9 नौमबर 2017 हम सभी अच्छा समय चाहते हैं चाहते हैं कि अच्छा समय आये पुष्य नशत्र का मातु सभी नशत्रों में सबसे बढ़ियां माना गया हैं यह शुभ मुहरतकाल समय होता है जो खरिदारी के लिए अत्यंत्र शुभ माना गया है यदि हम पुष्य नशत्र के समय कुछ प्रभाई उपाय और टोटके काम मिलें तो कभी धन की कमी नहीं होगी हम पे और हमारे घर पे लक्ष्मी जी की किर्पावर सेगी है गुरुवार और रविवार के दिन पढ़ने वाले पुष्य योग को गुरुपुष और रवी पुष्य नशत्र कहते हैं गुरुपुष और रवी पुष्य योग सबसे शुभ माने जाते हैं इस समय के दौरान छोटे बालकों के उप्रयान संसकार और उसके बाद सिब से पहली बार बिद्धा अभ्यास के लिए गुरुकूली में भीजा जाता है इसका ग्यान के साथ अठूट समंद है ऐसा कह सकते हैं कि इसके अलावा शनी और गुरु के समंद को उत्तम ज्यान की उती कहते हैं पंचाम को देखकर हर एक कारे करना चीए और पुशिन अच्छतर के टोटके और उपाय हम आपको बताने जाने है यदि रवी पुशिन अच्छतर पर मोती शंक में जल भरकर मोती शंक में शंक भरकर लक्ष्मी की मुर्ती के पास रखा जाए तो अनपुर्णा देवी अत्यंत खुश होती है इस समय मा लक्ष्मी के धन प्राप्ति के मंत्र का जब कमल गट्टे के माला के साथ 108 बार करना है आपके लिए के धन के दौर खुल जाएंगे मा लक्ष्मी को कमल पुश्व अत्यंत प्रिय है अता उनकी पंचुप चार पूजा वेदी या सुडोसुप चार पूजा में कमल पुश्व और सफीद मिठाई अर्पित करें इस पुश्व नच्छत्र के समय अपा मार्ग के पौदे का माथे पर तिलक लगाने से आप में समोहन शक्ति बढ़ती है इस से आपकी बातें दूसरे लोग मानने लगेंगे इस शुब मुरत में यदि आप धन संचे करने वाली तिजोरी में अपा मार्ग के जड़ रखेंगे तो ये तिजोरी आपके लिए भग गशाली और धन कीशने का साधन बन सकती है ये दिन माला से मंत्र जब्द का सही दिन माना जाता है आप किसी मंत्र को जब्द दौरा सिद्ध कर सकते हैं ये दिन माला से मंत्र जब्द का सही माना जाता है आप किसी मंत्र को जब्द दौरा सिद्ध कर सकते हैं धन्यवाद आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटे दीजिए धन्यवाद